Hello guys, welcome to our YouTube channel only UPSSSC। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिएगा, और आपको वीडियो अगर पसंद आए तो शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल हिट कर दीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन है, शोर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? शोर मंदिर जो है यह भारत के किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है उड़ीसा, ऑप्शन बी है तमिलनाडु, ऑप्शन सी है केरल एंड ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। तो जो शोर मंदिर है यह भारत के किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी तमिलनाडु। शोर मंदिर जो है यह तमिलनाडु में स्थित है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे आप लोग जरूर से नोट डाउन कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, कंटक शोधन नामक न्यायालय का प्रचलन साम्राज्य में था। किस साम्राज्य में कंटक शोधन नामक न्यायालय का प्रचलन था? ऑप्शन ए है राष्ट्रकूट, ऑप्शन बी है कुषाण, ऑप्शन सी है चोल एंड ऑप्शन डी है मौर्य। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है guys option D Maurya. Maurya. Kantak Shodhan नामक न्यायालय का प्रचलन मौर्य साम्राज्य में था, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्नलिखित में से कौन सा वेद सबसे पुराना है? ऑप्शन ए है यजुर्वेद, ऑप्शन बी है सामवेद, ऑप्शन सी है ऋग्वेद एंड ऑप्शन डी है अथर्ववेद। तो इसका सही आंसर है गाइस, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सबको पता होगा, इसका सही आंसर है ऋग्वेद। ऋग्वेद जो है ये सबसे प्राचीन वेद है और इसमें दस मंडल, दस मंडल और एक हज़ार अट्ठाईस, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं, एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। और यजुर्वेद है जो है इसमें किसका अध्ययन किया जाता है? इसमें गद्य और पद्य, गद्य और पद्य दोनों का अध्ययन किया जाता है। और सामवेद में संगीत का अध्ययन किया जाता है, संगीत का। और अथर्ववेद में जादू टोने, जादू टोना, जादू टोना और जड़ी बूटियों का अध्ययन किया जाता है अथर्ववेद में। तो सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है, जिसमें दस मंडल और एक हज़ार अट्ठाईस सूक्त हैं। और यजुर्वेद जो है इसमें गद्य और पद्य दोनों का अध्ययन किया जाता है। सामवेद में संगीत का अध्ययन किया जाता है और अथर्ववेद जो होता है इसमें जड़ी बूटियों और जादू टोना का अध्ययन किया जाता है। आपसे पूछा जाता है कि गायत्री मंत्र जो है यह किस मंडल में है, तो गायत्री मंत्र इसे भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। गायत्री मंत्र गायत्री मंत्र कौन से मंडल में है? तो यह तीसरे मंडल में है, तीसरे। गायत्री मन, मन गायत्री मंत्र जो है यह ऋग्वेद के तीसरे मंडल में है, तीसरे मंडल में। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, ये पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, हड़प्पा सभ्यता की प्रसिद्ध नर्तकी की मूर्ति पदार्थ का उपयोग करके बनाई गई थी। हड़प्पा के सभ्यता में में जो प्रसिद्ध मूर्ति मिली थी नर्तकी, वह किस प्रकार से बनाई गई थी, उसमें उसको बनाने के लिए किस पदार्थ का प्रयोग हुआ था? ऑप्शन ए है सोना, ऑप्शन बी है कांसा, ऑप्शन सी है पत्थर एंड ऑप्शन डी है टेराकोटा। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी कांसा। वो जो मूर्ति बनी थी नर्तकी की वो कांसा से बनी हुई थी, इसे आप लोग याद रखिएगा। हड़प्पा सभ्यता में जो नर्तकी की मूर्ति थी वह कांसा से बनी हुई थी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, वास्को डी गामा किस वर्ष कालीकट में आया था? ऑप्शन ए है चौदह सौ बयालीस में, ऑप्शन बी है चौदह सौ बहत्तर में, ऑप्शन सी है चौदह सौ अट्ठावन में एंड ऑप्शन डी है चौदह सौ अट्ठानवे में। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन डी चौदह सौ अट्ठानवे में। वास्को डी गामा जो है ये चौदह सौ अट्ठानवे में कालीकट आया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसने प्रदान की? ऑप्शन ए है बाल गंगाधर तिलक, ऑप्शन बी है सुभाष चंद्र बोस, ऑप्शन सी है Bhagat Singh and option D है वी डी सावरकर। तो जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था इसे स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा किसने प्रदान की? तो इसका सही आंसर है guys option D V D Savarkar. V D Savarkar जो थे इन्होंने प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दी थी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्न में से किसने लंदन में विलियम हर्ट कर्जन वाइली की हत्या की थी? ऑप्शन ए है मदन लाल ढींगरा, ऑप्शन बी है सुखदेव थापर, ऑप्शन सी है Khudiram Bose and option D है सूर्य सेन। तो लंदन में विलियम हर्ट कर्जन वाइली की हत्या किसने की थी? आप लोग कमेंट करके बताइएगा। मैं आपको बता देती हूँ, इसका सही आंसर है option A Madan Lal Dhingra. Madan Lal Dhingra जो है इन्होंने विलियम हर्ट कर्जन वाइली की हत्या की थी लंदन में। क्वेश्चन नंबर एट है, जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? ऑप्शन ए है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ऑप्शन बी है रविंद्रनाथ टैगोर, ऑप्शन सी है महात्मा गांधी एंड ऑप्शन डी है बाल गंगाधर तिलक। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ये 1919 में हुआ था, 1919 में हुआ था। ये आप लोग याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो यह 1919 में हुआ था। और किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी थी? तो इसका सही आंसर है रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि प्रदान की गई थी, जो कि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद इन्होंने रविंद्रनाथ नाइटहुड की उपाधि जो है ये त्याग दी थी, इन्होंने वापस लौटा दी थी। क्वेश्चन नंबर नाइन है, गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? ऑप्शन ए है 1905, ऑप्शन बी है 1931, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ सैंतालीस एंड ऑप्शन डी है 1942। तो गांधी इरविन समझौता जो है यह कब हुआ था? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी 1931। 1931 ईस्वी में गांधी इरविन समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन ए है लॉर्ड माउंटबेटन, ऑप्शन बी है V V Giri, option C है C Rajagopalachari and option D है लॉर्ड डलहौजी। तो इसका सही आंसर है guys option A Lord Mountbatten, option A है लॉर्ड माउंटबेटन। लॉर्ड माउंटबेटन जो हैं ये स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, इसे आप लोग याद रखिएगा। और अगर यहाँ पे पूछा जाता है स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल जब पूछा जाएगा तो यहाँ पर सी राजगोपालाचारी होगा। ये सी राजगोपालाचारी जब पूछा जाएगा स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल, जब भारतीय लगा होगा तब होगा सी राजगोपालाचारी। और अगर पूछा जाएगा स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल तो इसका सही आंसर होगा लॉर्ड लॉर्ड माउंटबेटन। इसमें आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। जब भारतीय पूछा जाएगा तो सी राजगोपालाचारी होगा और अगर प्रथम पूछा गया है भारत के प्रथम तो ये होगा लॉर्ड माउंटबेटन। इसे आप लोग याद रखिएगा और याद नहीं रहता है तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, रिवाइज करेंगे तो याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा भारत के साथ नहीं लगती है? ऑप्शन ए है नेपाल, ऑप्शन बी है ईरान, ऑप्शन सी है म्यांमार एंड ऑप्शन डी है बांग्लादेश। तो इसका सही आंसर है guys option B Iran. Nepal, Myanmar और बांग्लादेश की सीमा भारत से लगती है, लेकिन ईरान की सीमा जो है ये भारत से नहीं लगती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, नंदा देवी चोटी किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है हिमाचल प्रदेश में, ऑप्शन बी है उत्तराखंड में, ऑप्शन सी है उत्तर प्रदेश में एंड ऑप्शन डी है सिक्किम में। तो नंदा देवी जो है चोटी यह किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी उत्तराखंड में। उत्तराखंड में जो है यह नंदा देवी चोटी स्थित है, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्न में से कौन सा स्थान तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है? तांबे की खान के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए है खेतड़ी, ऑप्शन बी है गया, ऑप्शन सी है क्योंझर एंड ऑप्शन डी है सतना। तो तांबे की खान के लिए कौन सा प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर है guys option A, option A Khetri. Khetri जो है ये स्थान जो है ये तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है, खेतड़ी खेतड़ी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, दो घंटे के अंतराल के लिए देशांतर दूरी के बराबर होगी। ऑप्शन ए है पंद्रह डिग्री, ऑप्शन बी है तीस डिग्री, ऑप्शन सी है पैंतालीस डिग्री एंड ऑप्शन डी है साठ डिग्री। तो दो घंटे के अंतराल के लिए देशांतर दूरी किसके बराबर होगी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी तीस डिग्री। तीस डिग्री के बराबर होगी। दो घंटे के अंतराल के लिए देशांतर दूरी तीस डिग्री के बराबर होगी। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, विश्व के सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? ऑप्शन ए है अफ्रीका, ऑप्शन बी है उत्तरी अमेरिका, ऑप्शन सी है दक्षिण अमेरिका एंड ऑप्शन डी है एशिया। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर है गाइस ऑप्शन डी एशिया। हम लोग एशिया में ही रहते हैं। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप जो है यह एशिया है। भारत में जीएसटी कब लागू हुआ था? Question number sixteen, question number sixteen है, भारत में जीएसटी कब लागू हुआ था? तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन ए है एक जुलाई 2017, ऑप्शन बी है पंद्रह अगस्त 2014, ऑप्शन सी है आठ नवंबर 2016 एंड ऑप्शन डी है दो नवंबर दो अक्टूबर 2015। तो जीएसटी कब लागू हुआ था? तो इसका सही आंसर है जीएसटी कब लागू हुआ था? एक जुलाई एक जुलाई 2017 को। एक जुलाई 2017 को लागू हुआ था। जीएसटी का फुल फॉर्म क्या है? Goods goods and goods and services service goods and service Tax, goods and service tax. GST जो है एक जुलाई 2017 को लागू हुआ था। और जीएसटी कितने प्रकार का होता है? ये चार प्रकार का होता है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, आरबीआई का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन ए है दिल्ली में, ऑप्शन बी है कानपुर में, ऑप्शन सी है मुंबई में एंड ऑप्शन डी है नासिक में। तो इसका सही आंसर क्या है गाइस? तो इसका सही आंसर है option C, option C Mumbai में। आरबीआई का जो मुख्यालय है मुंबई में, मुंबई में। क्वेश्चन नंबर नाइन एटीन है, भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक चिन्ह किसने डिजाइन किया था? ऑप्शन ए संतोष कुमार ने, ऑप्शन बी है why we Reddy ने, ऑप्शन सी है Uday Kumar and option D है डॉक्टर रंगराजन। तो भारतीय मुद्रा का जो नया प्रतीक चिन्ह है यह किसने डिजाइन किया था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी उदय कुमार ने। उदय कुमार ने भारतीय मुद्रा का नया प्रतीक चिन्ह उदय कुमार ने डिजाइन किया था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, भारत में योजना आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया था? योजना आयोग का गठन, ऑप्शन ए है उन्नीस सौ उनतालीस, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ पचास, ऑप्शन सी है उन्नीस सौ उनचास एंड ऑप्शन डी है उन्नीस सौ बावन। तो योजना आयोग का गठन जो है यह कब हुआ था? तो यह हुआ था उन्नीस सौ पचास में। और योजना आयोग का नया नाम क्या है? यह नीति आयोग के नाम से जाना जाता है। अब दो हज़ार चौदह में इसे नीति आयोग नाम दिया गया। और नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है भारत का प्रधानमंत्री होता है। तो इस टाइम कौन है? नरेंद्र मोदी जी। तो ये नीति आयोग के प्रेजेंट टाइम के अध्यक्ष हैं, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। नीति आयोग दो हज़ार चौदह में नाम दिया गया इसका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना लाख रुपए तक का मुद्रा ऋण प्रदान करता है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है यह कितने लाख तक ऋण आपको प्रदान करता है? ऑप्शन ए है दस, ऑप्शन बी है पाँच, ऑप्शन सी है बीस एंड ऑप्शन डी है पचास। तो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है यह कितने लाख तक? तो इसका आंसर है दस, दस। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना जो है ये आपको दस लाख तक आपको ऋण प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, भारत में किस राज्य का लोकसभा और राज्यसभा प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है? तो इस ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन सी है महाराष्ट्र में एंड ऑप्शन डी है आंध्र प्रदेश में। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में जो है राज्यसभा सीटें, राज्यसभा की सीटें कितनी हैं? राज्यसभा सीटें एक इकतीस हैं। लोकसभा, लोकसभा अस्सी सीटें हैं, अस्सी सीटें हैं, इसे आप लोग याद रखिएगा। राज्यसभा सीटें जो हैं इकतीस हैं और लोकसभा अस्सी सीटें हैं, अस्सी, अस्सी सीटें हैं। क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे अधिक है तो यहाँ पर लोकसभा और राज्यसभा की सीटें भी सबसे अधिक हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, राष्ट्रपति पाँच वर्ष तक अपने पद पर रहता है। ऑप्शन ए है अपने निर्वाचन की तारीख से, ऑप्शन बी है संसद द्वारा निर्धारित तिथि से, ऑप्शन सी है अपने पद ग्रहण के दिन से, एंड ऑप्शन डी है निर्वाचित आयोग द्वारा घोषित तिथि तिथि से। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन सी, अपने पद ग्रहण के दिन से। अपने पद ग्रहण के दिन से राष्ट्रपति पाँच वर्ष तक अपने पद पर बना रहता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण किससे व्यादेशित है? ऑप्शन ए है संविधान की उद्देशिका द्वारा, ऑप्शन बी है राज्य के नीति के निर्देश तत्व द्वारा, ऑप्शन सी है सातवीं अनुसूची द्वारा, एंड ऑप्शन डी है परंपरागत व्यवहार द्वारा। तो भारत में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण किससे व्यादेशित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत द्वारा। और ये कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण ये कौन से आर्टिकल में है? तो ये आर्टिकल, आर्टिकल फिफ्टी में है, आर्टिकल फिफ्टी में। आर, आर्टिकल फिफ्टी जो है ये कार्यपालिका से न्यायपालिका, न्यायपालिका का पृथक्करण करता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। पूछा जाता है कि कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण तो यह कौन से आर्टिकल में है? तो यह आर्टिकल पचास में है। और ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व द्वारा व्यादेशित है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा। और लेक्चर पसंद आ रहा हो तो शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, वे विषय जिन पर केंद्र व राज्य सरकारें दोनों कानून बना सकती हैं। ऑप्शन ए है संघ सूची, ऑप्शन बी है राज्य सूची, ऑप्शन सी है समवर्ती सूची एंड ऑप्शन डी है अवशिष्ट सूची। तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, समवर्ती सूची। समवर्ती सूची जो होती है इसमें कान केंद्र और राज्य दोनों का इसमें बराबर वो होता है, हक होता है। और अवशिष्ट सूची ये कोई सूची ही नहीं होती है। सूचियाँ तीन प्रकार की होती हैं, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो आपसे पूछा जाता है कि संघ सूची में इसमें केंद्र का हक होता है और राज्य सूची में राज्य का हक होता है, लेकिन समवर्ती सूची जो होती है इसमें केंद्र और राज्य दोनों का हक होता है। और पूछा जाता है कि संघ सूची में कितने विषय हैं, तो संघ सूची में पहले सत्तानबे थे, पहले कितने थे नाइन्टी सेवन, फिर कितने हो गए अट्ठानबे।
पहले सत्तानबे थे, अभी प्रेजेंट टाइम में अट्ठानबे हैं संघ सूची में। और राज्य सूची में पहले छाछठ विषय थे, अब कितने हैं? अब बासठ हैं। इसे आप लोग याद रखिएगा, अब बासठ हैं। और समवर्ती सूची में, समवर्ती सूची में पहले कितने विषय थे? पहले सैंतालीस थे, अब कितने हैं? अब बावन हैं, बावन विषय हैं। इसे आप लोग याद रखिएगा और नहीं याद रहता है तो आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा कि संघ सूची में पहले सत्तानवे विषय थे, अभी अट्ठानवे हैं। और राज्य सूची में पहले छाछठ थे, अब बासठ विषय हैं। और समवर्ती सूची में पहले सैंतालीस विषय थे, अब बावन विषय हैं। ये बहुत बार पूछा जाता है कि किसमें कितने विषय हैं, तो ये प्रेजेंट टाइम के विषय हैं, ये आप लोग याद रखिएगा, पहले याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट बता दिए हैं। संघ सूची में अट्ठानबे है, समवर्ती में बावन है, राज्य सूची में बासठ है, इसे पर आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? ऑप्शन ए है वर्ष में एक बार, ऑप्शन बी है वर्ष में दो बार, ऑप्शन सी है वर्ष में तीन बार एंड ऑप्शन डी है वर्ष में चार बार। तो लोकसभा में कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, वर्ष में दो बार। लोकसभा में कम से कम वर्ष में दो बार सत्र बुलाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब सदैव होता है। ऑप्शन ए है उल्टा होता है, ऑप्शन बी है सीधा होता है, ऑप्शन सी है झुका होता है एंड ऑप्शन डी है मुड़ा होता है। तो समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब जो है यह कैसा होता है? तो यह सीधा होता है। समतल ये सीधा, इससे आप लोग याद रखिएगा, समतल सीधा, समतल दर्पण द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब जो है ये सीधा होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, निकट दृष्टि दोष से पीड़ित व्यक्ति को दृष्टि सही करने के लिए किस प्रकार के लेंस का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है उत्तल लेंस, ऑप्शन बी है अवतल लेंस, ऑप्शन सी है अल्पतम विपंथी लेंस एंड ऑप्शन डी है सिलिंड्रिकल लेंस। तो इसका सही आंसर है गाइस ऑप्शन बी अवतल लेंस। निकट दृष्टिदोष के लिए अवतल लेंस और दूर के लिए, दूर के लिए उत्तल लेंस। ये दूर दो अक्षर है, इसे उत्तल छोटा अक्षर है, इसे आप लोग याद रखते हैं, याद रख सकते हैं। जैसे दूर है तो ये उत्तल लेंस हो गया, ये भी छोटा है, ये भी छोटा अक्षर है, और निकट ये बड़ा है, ये बड़ा है, अवतल लेंस। निकट दृष्टिदोष के लिए अवतल लेंस और दूर दृष्टिदोष के लिए उत्तल लेंस, इसे आप लोग याद रखिएगा। और नहीं याद रहता है तो नोट डाउन कर लीजिएगा कि निकट के लिए अवतल लेंस एंड दूर के लिए उत्तल लेंस। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, तरल अवस्था में पाई जाने वाली धातु है। ऑप्शन ए है टिन, ऑप्शन बी है पोटेशियम, ऑप्शन सी है पारा एंड ऑप्शन डी है टंगस्टन। तो तरल अवस्था में पाई जाने वाली धातु जो है ये पारा है, इसे आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, किसकी कमी से रिकेट्स का रोग हो जाता है? ऑप्शन ए है विटामिन डी, ऑप्शन बी है vitamin B, option A C है vitamin A and option D है विटामिन सी। तो रिकेट्स किसकी कमी से होता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। इसका सही आंसर है option A vitamin D. Vitamin D की कमी से जो है यह रिकेट्स रोग हो जाता है। और विटामिन बी की, की कमी से कौन सा रोग होता है? विटामिन बी की कमी से beri beri, beri beri, beri beri रोग होता है। और विटामिन सी की कमी से रतौंधी, रतौंधी सॉरी विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, scurvy, scurvy and vitamin A की कमी से रतौंधी, विटामिन ए से रतौंधी होता है, रतौंधी। विटामिन डी से रिकेट्स हो जाता है, विटामिन बी से beri beri and vitamin C से स्कर्वी एंड विटामिन ए से रतौंधी। और विटामिन जल में घुलनशील विटामिन कौन सी है? तो जल में, जल में कौन सी घुलनशील होती है? जल में बी सी। और वसा में, वसा में कौन सी विटामिन घुलनशील होती है? ए डी ई के, एडक। इसे आप लोग याद रखिए, एडक। ये आप लोगों से पूछा जाता है कि जल में घुलनशील विटामिन कौन सी है, तो इसमें आप लोग बता सकते हैं बी सी जो होती है ये जल में घुलनशील होती है और ए डी ई के जो होती है ये वसा में घुलनशील विटामिन होती है। इसे आप लोग याद रखिएगा। और ये भी पूछा जाता है विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, तो इसे आप लोग बता दीजिएगा कि विटामिन ए जो है इसका रासायनिक नाम होता है रेटिनॉल। विटामिन, विटामिन ए जो होता है इसका रासायनिक नाम क्या है? Retinol, retinol. And vitamin D जो होता है इसका वो रासायनिक नाम क्या है? इसका नाम होता है calciferol, calciferol, calciferol. And vitamin B जो होता है इसका रासायनिक नाम, इसका नाम होता है thiamine, thiamine, thiamine. And vitamin C जो होता है इसका ascorbic acid, ascorbic, ascorbic, ascorbic अम्ल। विटामिन डी का रासायनिक नाम होता है कैल्सीफेरॉल, विटामिन ए का होता है रेटिनॉल, विटामिन बी का होता है थायमीन एंड विटामिन सी का होता है एस्कॉर्बिक एसिड। इसे आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा, सारे नोट्स बना लीजिएगा जिससे आप लोगों को याद रहे। क्वेश्चन नंबर थर्टी, ये है आज का लास्ट क्वेश्चन। और अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, चिकित्सा विज्ञान की वह शाखा जो गुर्दों से संबंधित है। ऑप्शन ए है ऑप्थेल्मोलॉजी, ऑप्शन डी है कार्डियोलॉजी, ऑप्शन सी है ऑटोरहिनोलेरिंगोलॉजी एंड ऑप्शन डी है नेफ्रोलॉजी। तो इसका सही आंसर क्या है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी नेफ्रोलॉजी। नेफ्रोलॉजी जो होती है यह गुर्दों से संबंधित होती है। और ऑप्थेल्मोलॉजी ये आँख से संबंधित होती है, इसे भी आप लोग याद रखिएगा।
आज का लेक्चर यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको लेक्चर पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, और या फिर ओनली UPSSSC आप सर्च करेंगे, UPSSSC आप सर्च करेंगे तो वहाँ पे मिल जाएगा आपको चैनल। वहाँ से आप लोग चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहाँ पे आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। तो आज का लेक्चर यहीं ख़त्म होता है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।